हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम आपको यह बताने जारों कि कैसे आप अपने वीवो T2X Android में आप जो है लॉक लियाउट सेटिंग को आपना डिसेबल कैसे कर सकते हैं यानि कि आफ कैसे कर सकते हैं ठीक है और यह लॉक लियाउट सेटिंग जो है डिसेबल होने के बाद ही सेटिंग कैसे काम करती है आज के इस वीडियो में हम आपको डीटेल में जानकारी देने वालों तो चलिए आप यह वीडियो का हम स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने मुवाइल फोन में सेटिंग पेज ओपन करना है ठीक है इसके अगले पेज मे आपको नीचे आना है और यहां पर आपको option मिलेगा यह लॉक लियाउट का ठीक है लॉक लियाउट के इस option के ठीक सामने आपको यह बटन दे रहा है इस बटन को आपको टैप करके से off करना है यानि कि इस setting को disable करने से पहले मैं आपको कुछ बाते यहां पर बता देता हूं द यह लेकिन क्या है की open तो हो जाते हैं लेकिन हीलते नहीं अपनी जगे से open करूँगा तो अपनी जगे से healing हैं नहीं तो आपको करना है क्या है यह जो Lock Layout Setting है ना इस setting को आपको disable कर देना है यानि कि setting को off करना है यह देखिए मैं इस black color में बटन off हो जागा यानि कि setting disable हो जाएगी अब देखिए यहाँ पर यह मैं किसी भी app को अकर उगली से दबा के रखो न तो यह अपनी जगे से हिल जाएगा यह देखिए कहीं पर भी से उठा के रख सकता हूं आप को ठीक है तो इस तरीके से setting काम करती है आपकी lock layout setting disable होने के बाट ठीक है अब मैं आपको जाना इस lock layout setting को ढूंडने का एक shortcut तरीका बता देता हूं आपके phone में इसके लिए आपको करना है क्या mobile phone का आपको setting page open करना है setting page में आपको सबसे उपर यह search icon आपको select करना है और यहां पर आपको search bar में type करना है lock layout setting का name डाल देना है तो आपको नीचे यह option से हो जाएगा इससे select करना है इससे क्या होता है आपका mobile phone आपको directly setting page में लेकर आ जाता है और आपको नीचे की side में यह option मिल जाता है तो यह मैंने आपको इस shortcut तरीका भी बता दिया इस setting को आइल फोन में